So, Hey everyone, Welcome back, I'm Abhishek, Gaurav from IITBHU So guys, पिसले वीडियो में हमने देखा कि अलिवर्दी खान ने कैसे सरफराज की हत्या करके वहाँ पे नवाब बनते हैं, बंगाल के नवाब बन जाते हैं फिर 1756 में अलिवर्दी खान की मृत्यू हो जाती है और सिराजु दौला को बंगाल का नवाब बनाया जाता है जो कि basically इनके grandson होते हैं, एक तरह से आप कह सकते हो अलिवर्दी खान के grandson होते हैं तो basically सिराजु दौला जब नवाब बनते हैं तो ये अपने early 28th year में होते हैं यानि ये 23 साल के जब होते हैं तभी इनको नवाब बना दिया जाता है तो ये जो सिराजु दौला थे ये अपने early 28th में नवाब बनते हैं अब इनको क्या था कि इनको idea नहीं था ये मतलब ठीक है capable तो थे लेकिन इने ज़्यादा मतलब एक तरह से कह सकते हैं कि इन्हें experience नहीं था कैसे क्या करना है तो होता क्या है कि अब हम इस वीडियो में इनके जो ये challenges face कर रहे थे अपने time में नवाब बनने के बाद तो उसे हम discuss करेंगे अब अगर आप channel पे नए हो तो channel को subscribe कर ले और अगर वीडियो अच्छा लगए तो वीडियो को like जरूर कीजेगा तो start करते हैं अब तो basically ये अपने 28 में जब नवाब बनते हैं तो ये बहुत सारे troubles अपने grandfather से ले कियाते हैं troubles मतलब बहुत सारा मतलब इनको परिसानिया होती है कुछ-कुछ जो इनके grandfather से ही इन्हें मिलता है inheritance में मिलता है एक तरह से आप कह सकते हो अब वो troubles क्या-क्या था तो वो एक तो इनके rival cousin थे जो कि पूर्णिया के नवाब थे पूर्णिया आज के बिहार में है और ये बिहार मतलब पूर्णिया उस टाइम पे थोड़ा बड़ा ये था अभी आज के इतना छोटा नहीं था वो थोड़ा बड़ा था तो पूर्णिया के नवाब थे और इनके cousin थे इनका नाम था सौकत जंग तो सबसे पहला तो सौकत जंग जो कि पूर्णिया के नवाब थे वही इनके rival थे वही इनके against थे दूसरा एक hostile aunt यानि इनके ही aunt थी मतलब aunt क्या जैसे बात करें तो इनकी मौसी रगती थी और ये घसीटी बेगम इनका नाम था तो घसीटी बेगम इनकी मौसी थी जो कि एक childless वीडो भी थी तो ये भी इनके खिलाफ थी ये भी नहीं चाहती थी कि सिराजु दौला नवाब बने यहाँ पे और बेसिकल ये जो पूर्णिया के नवाब होते हैं सौकत जंग ये भी इनकी घसीटी बेगम की ही एक बहन होती है उनके ही बेटा होते हैं सौकत जंग तो इसलिए सौकत जंग भी की मतलब ये फेवर करते हैं कि सौकत जंग को ही नवाब बनाया जाए तो घसीटी बेगम हो गई फिर इनके जो रिवे एक कमांडर थे मीर जफर ये रिवेलियस कमांडर आफ आर्मी मतलब जो आर्मी के कमांडर थे मीर जफर ये भी इनके अगेंस्ट थे ये भी नहीं चाहते थे कि सिराज दौला को नवाब बनाया जाए जो कि अलिवर्दी खान की बहन थी उनके हसलबैंट थे ये मीर जफर तो यह भी नहीं चाहते थे तो basically सबसे पहले तो internal मतलब यहाँ पे challenges ही मौजूद है कि यहाँ पे सबसे पहले तो इन्हें internal challenges से deal करना होगा इन सब ही से deal करना होगा दूसरी अगर बात करें तो इनके court में कुछ मौजूद थे dominant group था इनके court में ही इनके court में ही जो dominant group थे उसमें थे जगत सेट जो की एक influencer influential banker थे बंगाल के पोमी चंद हो गया है राय बलब हो गया है राय दूरलब हो गया है अब यह कुछ वैसे लोग थे इनके court के जो इनके opposition में थे वो नहीं चाहते थे कि इन्हें नवाब बनाया जाए तो basically internal challenge तो यह हो गया internal challenge इन्ही से deal करना था इन्हे external challenge तो यहाँ पे अंग्रेज तो थे ही अंग्रेज यहाँ पे बहुत सवारा privilege लेके बैठे हुए थे वो उन्हें मतलब वो tax भी बहुत कमी पे कर रहे थे तीन हजार रुपया वो tax पे कर रहे थे like मतलब 350 pound का वो tax पे किया करते थे और वो जो trade कर रहे थे हो 50,000 pound का था तो यहाँ से उन्हें बहुत फाइदा था और मतलब बेंगाल को यहाँ पे नुकसान हो रहा था बहुत कम tax वसूल किया जाना था मतलब बहुत कम tax वसूल किया जा रहा था उनसे तो इसलिए बेंगाल को नुकसान हो रहा था तो यह basically policy भी change करना चाहते तो तो external factor अगर देखे external challenge तो यहाँ पे Britishers तो होई गए बट यह कुछ internal challenges थे अब यह जो थे सिराजु दौला उन्होंने कुछ फैसला तो सही लिया मतलब इंटर्णल चैलेंजिस से deal करने के लिए बट वो कुछ में नाकाम रहे है तो जो फैसला उन्होंने सही लिया तीसरा एक कास्मेरी officer मोहनलाल थे इनको overall administration के लिए appoint किया गया लाइक मतलब प्राइम मिनिस्टर की तरह इन्होंने appoint किया गया तो कुछ जो challenges थे वो तो इन्होंने सही लिया दूसरी बात करें तो घसीटी बेगम को भी इन्होंने कैद कर लिया इसे इन्हें भी बंदी बना दिया गया ताकि ये फिर से विरोध ना करें तो कुछ चैए मतलब कुछ फैसला इन्होंने सही लिया अपने मतलब राज के लिये राज्य के लिये तो कुछ तो फैसला सही लिया बट कुछ फैसला ऐसा था इनका जो मतलब यह सही नहीं कर पाए जिनके कारण मतलब कुछ नाकामिया इन में रही जिनके कारण फिर बाद में हम देखेंगे कि यह जो dominant group थे और यह जो मीर जफर थे इन्होंने ही Britishers का साथ दिया और battle of plassi हुआ और battle of plassi में इन्हें हरा दिया जाता है इन्हें हरा के मार दिया जाता है एक तरसे आप कहतो मार दिया जाता है और battle of plassi से ही फिर Britishers अपना political power यहाँ पे यानि इंडिया में या फिर बंगाल में का है बंगाल में political power establish करना start कर देते हैं तो यह कुछ challenges थे जो मतलब सिराजु दौला ने face किया जिसके बारे में हमने बात कर ली अब next वीडियो में हम battle of plassi देखेंगे क्यों कैसे battle हुआ so I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगे तो like जरूर करें और channel को भी subscribe कर ले so thanks for watching